Aaj ke is video में हम आपको लाइव दिखाने वाले हैं कि कैसे आप Aadhar Card में Father Name और Address को ऑनलाइन अपडेट करा सकते हैं। साथ ही जिन महिलाओं की शादी हो गई है और वो अपने Aadhar Card में Father Name की जगह Husband का नाम और Address को अपडेट कराना चाहती हैं तो उनका भी सेम यही प्रोसेस रहने वाला है। तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे इसे किया जाता है।
अपने Aadhar Card के Address और Father Name में correction के लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन या फिर पीसी में ब्राउज़र को ओपन करना होगा। हमने फ्रेंड यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है। अब हमें यहाँ ऊपर सर्च बार में लिखना है U I D A I dot G O V dot in. यहाँ पे ये लिखने के बाद हमें सिंपली सर्च कर देना है। सर्च करते ही अब आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि आपके सामने यहाँ पे आधार की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है। अब आपको स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे आ जाना है। जैसे ही आप नीचे आइएगा तो अब आपको यहाँ पे अपडेट आधार का एक सेक्शन देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड उसी में यहाँ पे एक ऑप्शन है नीचे में अपडेट डेमोग्राफिक्स डाटा ऑनलाइन, तो आपको सिंपली उस लिंक पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे Aadhaar self service update portal का पेज ओपन हो जाएगा। तो अब आपको थोड़ा सा नीचे आना है। नीचे आइएगा तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोसीड टू अपडेट आधार, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। उस पर क्लिक करते ही अब आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। तो इस पेज में आपसे सबसे पहले आपका आधार नंबर मांगा जा रहा है। तो फ्रेंड सबसे पहले तो आप यहाँ पे अपना आधार नंबर फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा कोड फिल करना है। कैप्चा कोड ध्यान रहे जैसा यहाँ पे लिखा रहे आपको सेम वही कैप्चा कोड यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद आप यहाँ पे सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक कीजिएगा तो आपके फ़ोन पे एक ओटीपी चली जाएगी, तो आपको उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करके और लॉगिन के बटन पे क्लिक कर देना है। तो फ्रेंड अब आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि जैसे ही हमने लॉगिन के बटन पे क्लिक किया तो अब हमारे सामने ये पेज ओपन हुआ है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि इस पेज में दो ऑप्शन है। पहला है अपडेट डेमोग्राफिक डाटा और सेकंड है update Aadhaar via secret code. तो फ्रेंड हमें सिंपली फर्स्ट वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना है जो कि है अपडेट डेमोग्राफिक्स डाटा। उसके बाद अब आपसे यहाँ पे बोला जा रहा है select any of the following Aadhaar data fields to update, मतलब कि आप उसे सिलेक्ट करें जिसे आप अपडेट करना चाहते हैं। तो फ्रेंड आपको यहाँ पे बता दें कि हम अपने आधार में अपने Father Name साथ ही अपने आधार में दिए गए Address को अपडेट करना चाहते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड हमें यहाँ पे Address का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करना होगा। उस पर क्लिक करने के बाद हमें सिंपली यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड हमारे सामने ये छोटा सा डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है। तो इस पेज में बोला जा रहा है कि आप अपने नाम में सिर्फ दो बार, डेट ऑफ बर्थ में सिर्फ एक बार, वहीं जेंडर में सिर्फ एक बार correction करवा सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड आपको सिंपली यहाँ पे नीचे कॉन्सेंट देना है, यानी कि yes I am aware of this, आपको इस पर टिक आउट करना है। उसके बाद आप प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे तो अब आपके सामने अपने Aadhar Card में अपने Father Name, Husband name या फिर अपने आधार को अपडेट करने का पेज ओपन हो गया है।
इस पेज में आपको बता दें फ्रेंड, सबसे पहले तो आप यहाँ पे ऊपर में देखिए तो आपके आधार में जो फिलहाल अभी जो Address दिया हुआ है, साथ ही Husband name है या फिर Father Name है, वो यहाँ पे शो कर रहा है। उसके बाद फ्रेंड आप थोड़ा सा नीचे आइए तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक ऑप्शन है इंटर द डिटेल्स. यहाँ पे आपको बता दें फ्रेंड कि पहले से आपके आधार में आपका Father Name क्या लिखा है, Husband name क्या लिखा है या फिर आपका Address क्या है, उससे कोई मतलब नहीं है। आप यहाँ पे कंप्लीट चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है केयर ऑफ का। तो यहाँ पे आपको बता दें कि केयर ऑफ में आप जिनका भी नाम रखना चाहते हैं यहाँ पे आप रख सकते हैं। यहाँ पे हम करेक्शन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि केयर ऑफ में मेरे फादर का नाम डाला हुआ था, लेकिन उसके स्पेलिंग में थोड़ा मिस्टेक है, स्पेलिंग को हम सही करना चाहते हैं, तो इसलिए हम यहाँ पे केयर ऑफ में अपने फादर का एग्जैक्ट स्पेलिंग लिखेंगे। साथ ही यहाँ पे एक बात और, यहाँ पे अगर कोई मैरिड वुमेन है और उनके आधार में पहले से केयर ऑफ में उनके फादर का नाम लिखा हुआ है और वो उसे चेंज करके अपने हस्बैंड का नाम रखना चाहती हैं तो वो यहीं पर लिखेंगे, ठीक है। उनको यहाँ पे केयर ऑफ में हस्बैंड का नाम डालना होगा। चलिए हम यहाँ पे अपने फादर का नेम डाल लेते हैं। यहाँ पे अपने फादर या फिर अपने हस्बैंड का नाम इंग्लिश में लिखने के बाद अब आपको यहाँ पे हिंदी में भी लिखना होगा। तो अब आप घबराइए मत फ्रेंड, आपको यहाँ पे हिंदी में टाइप करने की ज़रूरत नहीं है। आप इंग्लिश में टाइप करके सिर्फ स्पेस दबाएंगे तो वो ऑटोमेटिक हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे अगर आपको लगता है कि इसने नाम के स्पेलिंग को सही से हिंदी में कन्वर्ट नहीं किया है तो आप यहाँ पे गूगल इनपुट टूल का हेल्प ले सकते हैं। उसकी हेल्प से फ्रेंड आप यहाँ पे नाम को सही से लिख सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। तो जैसे आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे अब आपसे आपका हाउस नंबर, बिल्डिंग या फिर अपार्टमेंट का नाम मांगा जाएगा। तो जो भी आपका है आप यहाँ पे डाल दें। हाउस नंबर डालने के बाद अब आपको यहाँ पे नीचे में अपने स्ट्रीट, रोड या फिर लेन का नाम लिखना है। नीचे में आप यहाँ पे अपने एरिया, लोकेलिटी या फिर सेक्टर का नाम देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना लैंडमार्क देना है। लैंडमार्क डालने के बाद अब आपको यहाँ पे अपना पिन कोड देना है। तो जो भी आपका पिन कोड है आप यहाँ पे फिल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको अपने विलेज, टाउन या फिर सिटी का नाम सिलेक्ट करना है। जैसे कि मेरा टाउन है गया, तो हम यहाँ पे गया सिलेक्ट कर लेते हैं। आपका जो भी हो आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर लें। आपको यहाँ पे अपने पोस्ट ऑफिस को सिलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मेरा पोस्ट ऑफिस है गया, तो हमने सिलेक्ट कर लिया। पोस्ट ऑफिस को सिलेक्ट करते ही अब आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि इसने ऑटोमेटिक हमारे डिस्ट्रिक्ट साथ ही हमारे स्टेट को भी डिटेक्ट कर लिया है। यहाँ पे सारा चीज़ फिल करने के बाद अब आपको नीचे आ जाना है। जैसे आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे अब आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे आपको एक डॉक्यूमेंट अपलोड करने बोला जा रहा है। तो आपको बता दें कि जो भी Address आपने ऊपर में वहाँ पे फिल किया है उसका आपको एक प्रूफ देना होगा। यहाँ पे आपको बता दें कि अपने फादर या फिर Husband name के लिए आपको कोई भी प्रूफ देने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप अपना Address प्रूफ दें, उसी से सारा काम हो जाएगा। जिसके लिए आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करते ही अब आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि आपके सामने डॉक्यूमेंट की लिस्ट ओपन हो चुकी है। तो यहाँ से आप कोई भी एक डॉक्यूमेंट प्रूफ के तौर पे दे सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे आप पासपोर्ट, बैंक स्टेटमेंट या फिर passbook, post office account statement, ration card, voter ID, driving licence, Water bill, electricity bill, telephone bill, insurance, NREGA job card, arm licence, pensioner card, कुछ भी आप यहाँ पे प्रूफ के तौर पे दे सकते हैं। चलिए फ्रेंड, हम यहाँ पे अपने बैंक अकाउंट का पासबुक देना चाहते हैं तो हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करने के बाद अब आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है अपलोड डॉक्यूमेंट का, तो इस पे क्लिक करके आप अपने उस डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लेंगे। यहाँ पे आपको बता दें कि डॉक्यूमेंट आपका जेपीजी या फिर पीएनजी में होना चाहिए। साथ ही मैक्सिमम साइज इसकी टू एमबी है। साइड में अब आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि हमारी डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुकी है। डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के बाद अगर आपको लगता है कि हमें इस डॉक्यूमेंट को नहीं बल्कि किसी और डॉक्यूमेंट को देना चाहिए तो आप यहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं। रिमूव करने के बाद आप यहाँ पे अपना कोई और डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपली प्रीव्यू पे क्लिक करना है। अब आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा। तो इस पेज में आपने जो भी अपडेट किया है, साथ ही जो भी आपने प्रूफ के तौर पे डॉक्यूमेंट अपलोड किया है उसका यहाँ पे प्रीव्यू कर जाएगा। यहाँ पे आप एक बार अच्छे से चेक कर लें कि जो भी आपने फिल किया है वो सही फिल किया है या नहीं। अगर आपको लगता है कि इसमें कहीं पे कोई मिस्टेक हो गया है तो आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। हमें लगता है फ्रेंड कि हमने यहाँ पे सारा चीज़ सही फिल किया है तो हम नीचे आ जाएंगे। नीचे आने के बाद हमें यहाँ पे कैप्चा कोड फिल करना है। उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेंड ओटीपी के बटन पे क्लिक करेंगे तो एक बार फिर से आपके रजिस्टर्ड फ़ोन पे ओटीपी चली जाएगी। तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पे फिल करना है। उस ओटीपी को आप यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे कॉन्सेंट देना है, यहाँ पे टिक आउट करेंगे। उसके बाद आपको सिंपली मेक पेमेंट पे क्लिक कर देना है। अब आपके सामने यहाँ पे पेमेंट का पेज ओपन हो जाएगा। तो इस पेज में आपसे यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ का पेमेंट मांगा जा रहा है। तो फ्रेंड आपको यहाँ बता दें कि आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे अपने डेबिट कार्ड के थ्रू करना चाहते हैं तो हम इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना कार्ड नंबर यानी कि आप अपना एटीएम नंबर फिल करेंगे। यहाँ पे आप एक्सपायरी मंथ, एक्सपायरी ईयर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना सीवीवी नंबर डालना है। सीवीवी नंबर डालने के बाद आप यहाँ पे अपना नाम लिखेंगे। नाम ध्यान रहे जैसा आपका कार्ड में स्पेलिंग लिखा रहे आपके नाम का, आप सेम वही स्पेलिंग यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। बैंक की तरफ से अब आपके रजिस्टर्ड फ़ोन पे एक ओटीपी सेंड की जाएगी, तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पे डालना है। ओटीपी को डालने के बाद आपको सिंपली मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड आपको एक यूआरएन या फिर एसआरएन नंबर देखने को मिलेगा, जिसको आप कॉपी करके कहीं पे रख लें। यहाँ पे हम आपको कॉपी करने इसलिए बोल रहे हैं ताकि फ्यूचर में कभी भी आधार में किए गए अपडेट के स्टेटस को चेक करना चाहें तो उसके थ्रू आप चेक कर सकते हैं। अपने आधार में किए गए अपडेट के स्टेटस को चेक करने के लिए आपको एक बार फिर से यहाँ पे Aadhaar self service update portal के पेज पे आ जाना है। उसके बाद आप नीचे आएंगे, नीचे आइएगा तो यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा चेक अपडेट स्टेटस का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना है। आधार नंबर डालने के बाद आप नीचे आइएगा।
तो यहाँ पे आपको अपना यू आर एन और नहीं तो फिर एस आर एन नंबर डालना होगा। यहाँ पे आपको बता दें कि जिस टाइम आपने पेमेंट किया होगा तो आपको वहाँ पे यू आर एन या फिर एस आर एन नंबर देखने को मिला होगा, तो वो नंबर आप यहाँ पे डाल के कैप्चा कोड को फिल करेंगे। उसके बाद आपको सेंड ओ टी पी पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कीजिएगा तो एक बार फिर से आपके फ़ोन पे ओ टी पी चली जाएगी, तो उस ओ टी पी को आपको यहाँ पे फिल करना है। जैसे ही आप ओ टी पी को फिल करके चेक स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका स्टेटस शो कर जाएगा।